वाम अनिकोम, वेलकम तो मैं चैनल खापा, आज मैं आपको बनाना बता रहे हूं चने का सालन वाइट चने या छोले आप इसको जो भी कहते हैं यह वो हैं इसको मैंने ओवरनाइट सोप करके सोडे में खाने का जो सोडा होता है सोडा पाइकार्ब उसमें बिगो के रखा था सुबह उटके बॉइल कर लिया बॉइल करके बिल्कुल अच्छा वाला नरम वाला गला लिया गलाने के बाद इस बाव में निकाल के चम्मच से आधे आधे चने को मैश कर लिया तोटे टूटे से जो दिख रहे हैं यह आपको यह मैंने खुद चम्मत से चनों को मैश किया है और थोड़ा सा इसके अंदर मैंने एक कप के करीब वह पानी रखा है जो जिसमें मैंने चने बॉयल किये ते मेरे पास वन लार्ज अनियन है इसको मैंने थिनली स्लाइस किया है इसको मैंने रफली काटके यहां पर रखा है दो टेबली स्पून जिंदर गार्लिक पेस्ट है जो जाएंगे चने के सालन में जिसमें वन टेबली स्पून हल्दी है वन टेबली स्पून घनिया पाउडर है वन टेबली स्पून गरम मसाला पाउडर है वन टेबली स्पून जो हम एंड में सालन के ऊपर काई रिशाल करते हैं अपनी रेसिपी चने के सालन की इसमें मैंने हाफ कप पतीली में डाला है यह वाइल शदीद तेज गरम हो गया अब मैंसके अंदर जो स्लाइस की हुई अनियन थी गोड़ा लूगा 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 से देखिए अक लीजो का दौटने लूगा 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 तब हम इसमें यह सारे सप्स़ाइस डाल देंगे अद्रकलसं का पेस्टाल को जोण दो हम इसमें इसमें आफिरवी तो व्यूमय तो इसमें होला है पेस्ट आफिल जालता य। यूल शीन चाड़िए में इसमें सिर्फ 2 टेबल स्पून के करीज पानी डाला और अब मैं इसको कवर करके टमाटर गलने तक और बूनने तक वेट करूं जाए के लिए कवर कर दिया पांच मिनट के बाद इसको खोल के तर गूल के तिखिंगी तमाटर गल रहे हैं अभी थोड़ा सा मैस करेंगे त जलाएंगे फिर दुबारा रसके पकाएंगे तमाड़ बिल्कुल मिक्स हो चुके हैं मसाला भून चुका है अब हम इसमें चने डालेंगे पूरे इस मसाले में डाल देगे और फिर से मिक्स करेंगे चनों को मैश जरूर करिएगा उससे सालन गाड़ा गाड़ा और बहुत अच्छा बनता है मगे को हच्छा से इसको मिक्स करेंगे अब सालन को हल्की आँच पे चनों के साथ मसाला मिक्स हो जया अच्छा सा इसलिए पकाएंगे 10 मिनिट हलकी आँच पर पकाएंगे तोल के चैप करेंगे जबर्दस से चने पकरेंगे और ओल साइड में आजए थोड़ा सा पानी इसमें है अभी तो थोड़ा और दियर रगके पकाएंगे अब इसे स्टेज पे हमने यह जो अर हरी मिर्चें काटके मोटी मोटी रखेंगे इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे मिर्चे और धनिया डाल के रेखें कितना जबर्दस सा कलर है और बहुत टेस्टी वंदे जरूर बनाईएगा और ट्राय करीएगा इस स्टेज पर इसका नम अब इसको सर्फ करेंगे तर आपको दिखाती हूं अब गरम गरम तंदूर की रोटी के साथ बनाए और खाये बहुत ही मज़े का बनतर अब तक क्या आप अब हमादार सी चने के सालन की छोलों के सालन की रेसिपी मिलती हूं अर नई रेसिपी के साथ जब तक के लिए Allah फे झाल झाल